Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जो ACB इनकमर्स होते हैं वो कई बार ट्रिप क्यों हो जाते हैं। जैसे कि आपने देखा ही होगा, अगर आप एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं या एक इलेक्ट्रिकल सुपरवाइज़र हैं या फिर एक इलेक्ट्रिशियन या एक एलटी पैनल ऑपरेटर हैं, तो आपने देखा होगा ये कई बार कि क्या होता है कि सप्लाई पीछे से आ रही होती है लेकिन आपको ब्रेकर ट्रिप हो जाता है, फिर आपको उसको मैनुअली ऑन करना पड़ता है, फिर ऑटोमेटिक अगर पीएलसी वगैरह लगे तो वो कुछ सेकंड्स बाद ऑन हो जाता है। तो इसके पीछे क्या रीज़न हो सकते हैं? तो ये इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे कुछ हमारे यहाँ एलटी पैनल में हो रहा था कि कभी ट्रांसफार्मर वन का इनकमर ट्रिप हो जाता था, तो कभी ट्रांसफार्मर टू का इनकमर ट्रिप हो जाता था, कभी बस कपलर ट्रिप हो जाता था। तो इसको ही हमने एड्रेस किया और इस इशू को हमने रिजॉल्व किया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा।
देखिए फ्रेंड्स, ये एक ABB का ACB है, air circuit breaker, और जो कि एक ट्रांसफार्मर का इनकमर है। तो इसका हम फ्रंट कवर खोल लेते हैं पहले और देखते हैं क्या कुछ निकलता है कि ये बार बार क्यों ट्रिप हो रहा है। इसके सारे स्क्रूज रिमूव करने के बाद ये ईजिली बाहर निकल आएगा। देखिए जो उसकी रिलीज होती है वो राइट हैंड साइड में लगी होती हैं तीनों। देखिए ये आपको जो दिखाई दे रही है ये अंडर वोल्टेज रिलीज, इसको Under voltage coil भी बोलते हैं। देखिए आप इसको देख सकते हैं, ये बिल्कुल लूज पड़ी है, देखिए, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। अब देखिए इसमें हुआ क्या है, ऐसा होता क्यों है। देखिए जब आप ब्रेकर की जो है ना मेंटेनेंस नहीं करते हैं, उसकी सर्विस नहीं करते हैं, रिलीज की टेस्टिंग नहीं करते हैं, तो ब्रेकर दो दो तीन तीन साल हो जाते हैं कि उनकी सर्विस नहीं होती, कभी कभी खुलते भी नहीं है, ओपन भी नहीं करता उनको कोई। तो क्या होता है, ये देखिए इसमें बहुत सारे मूविंग पार्ट्स होते हैं ब्रेकर्स में, आपको पता ही है कि बार बार ब्रेकर बंद होता है, चलता है, ऐसे रिलीज भी काम करती हैं। तो क्या होता है कि स्क्रू जो होते हैं वो लूज पड़ जाते हैं। तो जब मेंटेनेंस नहीं होगा क्या होगा, धीरे धीरे जो कोयल्स होंगी वो लूज हो जाएंगी। फिर क्या होगा, फिर वो मोल फंक्शनिंग करना स्टार्ट कर देंगे। देखिए इस ब्रेकर में आप देख रहे हैं जो उसके स्क्रू हैं वो भी लूज ही नहीं हुए, सिर्फ वो निकल के, देखो वो निकल के ब्रेकर के अंदर गिर गए हैं। देखो यहाँ पे स्क्रू निकल रहे हैं, यहाँ पे देखिए ये स्क्रू, हमने यहाँ से स्क्रू उठाया इसको और देखिए इसको हम टाइट करेंगे। देखिए स्क्रू टाइट करने के बाद आप देखेंगे कि कोयल बिल्कुल भी नहीं लेगा। देखिए इसमें तीनों कोयल लगे हैं, शंट, यूवी और क्लोजिंग। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये तीनों कोयल्स क्या होते हैं, क्या क्या इनके फंक्शन होते हैं, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आपने देखा भी होगा। अगर नहीं देखा तो आप playlist में जाकर देख सकते हैं और मैं इसका आपको लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए मैं यूवी के बारे में यहाँ भी थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ। देखिए यूवी क्या होती है, अंडर वोल्टेज रिलीज। ये क्या करती है, ये जो इनकमिंग पावर होती है, जो पीछे से पावर आ रही होती है, उसको मॉनिटर करती है, कहीं अंडर वोल्टेज तो नहीं है, कोई फेस फेलियर तो नहीं है। अगर ऐसा कुछ होता है तो ये क्या होगा, ब्रेकर को ऑन ही नहीं करने देगी। आपने देखा भी होगा जो आपके इनकमिंग ब्रेकर्स होते हैं, जब पावर चली जाती है तो ब्रेकर ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, ओपन हो जाता है, ठीक है। तो उस टाइम पे आप उसको मैनुअली ऑन भी नहीं कर सकते जब तक ब्रेकर में आपकी यूवी लगी हुई है।
ठीक है। तो देखिए इस केस में क्या होगा, इस पर क्या होता है, पावर सप्लाई कंटिन्यू रहती है और ये जो रिलीज होती है ये होल्ड रहती है। और मान लो उस केस में आपकी जो रिलीज है वो हिल रही है या लूज हो गई है, ठीक है ना, तो आप समझ सकते हैं क्या होगा, ब्रेकर उस टाइम पे ट्रिप हो सकता है। तो वही इस ब्रेकर में हो रहा था। तो क्या किया हमने, जितनी भी रिलीज थी हमने सबको टाइट किया, सबके स्क्रूज प्रॉपर अच्छे तरीके से टाइट कर दिए। तो जैसे ही ये टाइट किया तो उसके बाद से कभी भी ब्रेकर में ट्रिपिंग नहीं आई।
सो, दोस्तों, अगर आपको हमारे प्रैक्टिकल वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि जब भी कोई हम नया वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको ब्राउज करते टाइम वो ईजिली मिल जाए। Thank you.